गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स हम चैप्टर नंबर ट्वेल्व कंप्लीट कर चुके थे हाउसेस we make है ना? घर जो हम बनाते हैं। इसके पहले मैं आपको बता दूँ कि मैंने प्रोजेक्ट के बारे में आपको बताया है। प्रोजेक्ट आपको कंप्लीट करना है है ना? और प्रोजेक्ट के साथ आपको एक और मैं लिंक शेयर की थी कि जो बॉटल है उसके अंदर जितनी पॉलीथीन है, कचरा है, वो आपको डालते रहना है ना? और वो भी आपको सबमिट करना है अपने प्रोजेक्ट फ़ाइल के साथ। अगर प्रोजेक्ट ज़्यादा बड़ा हो तो आप कम लिखना, जितना हो सके, है ना? मेन मेन हेडिंग्स ही लिखना, पूरे पूरे चैप्टर्स नहीं लिखना है और फोटो पेस्ट करना है, अपने प्रोजेक्ट को अच्छे से डेकोरेट करना है। और अगर आपका प्रोजेक्ट बीस पेज का भी बनता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा नहीं कि तीस पेज का बनाना है ना? छोटा प्रोजेक्ट बनेगा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा रिवीजन, सॉरी रिवीजन नहीं, एक्सरसाइज, ठीक है। A H U C house M I D made of bricks. Bricks मतलब क्या होता है बेटा? ईट, है ना? मेड मतलब बना हुआ होता। सीमेंट, सीमेंट आपने देखी ना जो घर बनते हैं उसमें सीमेंट का यूज़ करते हैं वो। स्टील इज़ कॉल्ड, देखो स्टील भी आपने देख रखा है ना, स्टील के कड़े होते हैं, स्टील जो हमारे घर झूला होता है स्टील का, सीढ़ियों पर रेलिंग होती है स्टील की, बर्तन भी होते हैं हमारे घर स्टील के, है ना, वो वाला steel. A house made of bricks, cement and steel is called. ऐसा घर जो सीमेंट से, ईंट से और स्टील से बनता है वो कैसा होता है? फर्स्ट में दिया है igloo, I G L double O. Igloo मतलब तो बर्फ का घर होता है, है ना। Tent, T E N T, tent, tent कैसा घर होता है? टेंट तो कपड़े का बनता है, है ना, कपड़े का घर होता है। पक्का house, P A double K पक्का, एच यू सी हाउस, तो पक्का हाउस बनता है ब्रिक सीमेंट स्टील का, तो हम किस पे टिक करेंगे? पक्का हाउस पे, ठीक है। सेकंड पे लिखा है N O M A D S, nomads live in. देखो नोमेड मतलब खाना बदोश, खाना बदोश मतलब जो एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हुए रहते हैं, वो कहाँ से जाते हैं? व्हील कैरावन से, है ना। हमने पढ़ा था ना कि गाड़ी होती है पहिए वाली जो कि लोग यूज़ करते हैं यहाँ वहाँ जाने के लिए, उसमें सारी फैसिलिटी होती है। मैंने कहा था ना पलंग वगैरह बेड वगैरह लगे होते हैं, आपके लिए एसी भी लगा हुआ रहता है और छोटा सा किचन टाइप बना होता है, वो उस टाइप की गाड़ी होती है, ठीक है, सारी फैसिलिटी होती है। A house made of canvas, canvas मतलब कपड़े का, एक कपड़े से बना हुआ ऐसा घर होता है वो टेंट कहलाता है ना। हमने देखा था ना टेंट कपड़े से लग बनता है। H U C house S M I D made of wooden, wooden मतलब लकड़ी, पोस्ट जो वुडन लकड़ी का जो घर बना लकड़ी के ऊपर बनता है ना, सॉरी क्या खुल गया, लकड़ी के ऊपर जो घर बनता है उसको हम कहते हैं स्लांटिंग हाउस, है ना। जब पर बाढ़ वगैरह बहुत आती है ना तो लोग क्या करते हैं, लकड़ी का घर बनाते हैं। ये क्या खुल गया, जहाँ पर बाढ़ वगैरह ज़्यादा होती है तो वहाँ पर लोग लकड़ी का घर बनाते हैं ना। तो यहाँ पे इसका आंसर आएगा स्लांटिंग हाउस। यह हमको दिख रहा है ना, इसी लकड़ियाँ इकट्ठी होती है बम्बू टाइप की, आ, उसके ऊपर घर बनाया जाता है, ठीक है, इस टाइप का। तो आपने टिक किया बेटा, ए वाले ऑप्शन पर टिक करना है आपको, इसमें टेंट पर, इस पे व्हील कैरावंस और इस पे पक्का हाउस पे, है ना।
अब हमारा नेक्स्ट है circle the odd one. Odd one जो अलग चीज़ है ना, उस पर आपको गोला लगाना है। मड मड मतलब मिट्टी, ब्रिक्स मतलब ईट, स्ट्रॉ मतलब घास फूस, बैम्बू मतलब जो लकड़ी के आते हैं ना वो। अब देखो मड तो मिट्टी हो गई, मिट्टी, घास फूस और बैम्बू लकड़ी से बनकर कौन सा घर बनता है? कच्चा हाउस बनता है। तो ये सब तो एक चीज़ हो गई, लेकिन ब्रिक्स मतलब ईट, ईट ईट अलग हो गई है ना। ईट का तो कच्चा उसमें कोई काम ही नहीं है, ये तो पक्के हाउस में, तो इस पर गोला लगाएँगे। फिर देखो यहाँ लिखा है बंगलो, यहाँ लिखा है हाउस बोट, टेंट और व्हील कैरावन। ये house boat, tent, wheel caravan से तो टेम्प्रेरी हाउस है, क्यों ये स्थायी नहीं होते हैं। तो देखो हम व्हील कैरावन को भी कहीं भी ले जा सकते हैं। टेंट हमने आज यहाँ बनाया, कल वहाँ टेंट लगा दिया, टेंट भी कोई स्थायी नहीं है, है ना। और हाउस बोट वो तो पानी में चलती रहती है, वो भी कोई एक जगह पर टिक के नहीं रहता है घर। लेकिन बंगलो जो हमारा बंगला बना हुआ है वो तो एक ही जगह है ना, ऐसा तो नहीं कि हमने आज यहाँ ले गए कल उसे उठा के कहीं और ले गए, है ना। तो ये हमारा टेम्प्रेरी हाउस है तीनों, और ये हमारा टेम्प्रेरी हाउस नहीं परमानेंट हाउस है, इसलिए हमने इसको सर्कल लगाया, ठीक है। अब हम करेंगे fill in the blanks. A clean house is good for health. Clean मतलब साफ, साफ घर हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा होता है। A house boat is a floating house. Floating मतलब पानी में तैरता हुआ जो रहता है उसको कहते हैं फ्लोटिंग। तो हाउस बोट मतलब नाव, नाव के ऊपर जो घर रहता है वो। C L E N clean और H O U S E house, B O T boat. Are easy to put up. Tent, क्या इसका आंसर है? टेंट। टेंट को हम कहीं भी लगा लेते हैं, वापस खोल भी लेते हैं, हमारे बैग में इजीली रख भी लेते हैं। कौन से हाउस को? टेंट वाले को। Is use to enter styled house. देखो जो जहाँ पर बाढ़ बहुत आती है, बारिश ज़्यादा होती है, तो वो लोग क्या करते हैं, ज़मीन में ऐसी लकड़ियाँ गाड़ देते हैं और फिर उसके ऊपर घर बनाते हैं, ठीक है, ताकि बारिश आए तो उनका घर भी बचा रहे और बाढ़ में उनका घर डूबे भी नहीं। लेकिन वो उतरेंगे कैसे? तो वो सीढ़ी का यूज़ करते हैं। किसका? सीढ़ी का। और सीढ़ी को क्या कहते हैं? लेडर, है ना। इस टाइप की जो सीढ़ी होती है ना चढ़ने के लिए, उसका यूज़ करते हैं, उसको कहते हैं ladder, L A double D R ladder, ठीक है। अब यहाँ देखो join the dot identify the house. आपको इनको डॉट को ज्वाइन करना है, तो हम जब ज्वाइन करेंगे तो ये क्या बन जाएगा? इग्लू बन जाएगा, है ना। हमें दिख रहा है सामने I G L W igloo. अब देखो ये जो घर है इसकी जो छत है वो कैसी दिख रही है, है ना, स्लैंटिंग मतलब कि ढलावदार। क्यों? ताकि बारिश होगी तो भी पानी नीचे आ जाएगा और बर्फ का स्नो गिरेगी, स्नोफॉल होगा तो भी वो नीचे गिर जाएगी। तो उसकी छत है वो स्लांटिंग है। और छत को हम क्या कहते हैं? रूफ कहते हैं। रूफ मतलब छत, टॉप मतलब ऊपर, स्लांटिंग रूफ टॉप। क्या लिखा है? Slanting roof top, S L N T I N G slanting, R W F roof, T O P S tops. अब ये हमें क्या दिख रहा है? टेंट दिख रहा है ना। ये देखो टेंट यहाँ इससे बाँध रखा है, tent, T E N T tent, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है name the house on wheels. पहियों पे कौन सा हाउस होता है? हमने वहाँ पढ़ा था wheel caravan, W H E double L wheel, C A R A V N caravan, wheel caravans. Name the house made of snow. Snow मतलब बर्फ, बर्फ से कौन सा हाउस बनता है? इग्लू, है ना, I G L double O igloo. ये दोनों, इसका आंसर ये रहा, इसका आंसर ये रहा, है ना। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Sorry, what is a kaccha house. Kaccha house क्या होता है? हमने क्या पढ़ा था कि ऐसा घर जो मड यानी मिट्टी है ना, और मिट्टी मड से, इसके अलावा हमने क्या पढ़ा था, स्ट्रो से, घास फूस से और बेम्बू से मिलकर बना होता है, उसे हम कहते हैं कच्चा हाउस, है ना। तो हमारा क्वेश्चन तो ये वाला क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन को आपको लिखना है what is a kaccha house. कौन सा वाला? ये वाला क्वेश्चन है, what is a kaccha house. अब इसका आंसर बता रही हूँ मैं आपको बुक में, इस क्वेश्चन को लिखना है what is a kaccha house. अब आंसर आप यहाँ देखिए, ये रहा आंसर यहाँ से, ठीक है। A house made of mud, dry leaves, straw and bamboo is called is a kaccha house. ऐसा घर जो मिट्टी से, सूखी पत्तियों से, मड मतलब मिट्टी, ड्राई लीव्स मतलब ड्राई मतलब सूखा, लीव्स मतलब पत्तियाँ, सूखी पत्तियों से, स्ट्रॉ मतलब घास फूस, देखो ये दिख रहा है घास फूस ऐसा, ऐसा वाला, एंड बैम्बू, बैम्बू मतलब जो बम्बूल की लकड़ी आती है ना, वो बड़े बड़े आते हैं, लकड़ियों की जरूरत तो होगी इसे घर बनाने में, वो इसे कच्चा हाउस। ऐसा घर क्या कहलाता है? Kaccha house. A house is made of dry leaves, straw and bamboo is called a kaccha house. तो आपको यहाँ से लिखना है ये वाला आंसर, ठीक है। बुक में से लिख लेंगे ना आप, टिक लगाइए इस वीडियो से, है ना, अपनी अपनी बुक में टिक लगाइए। किसका आंसर है what is a kaccha house, तो यहाँ से लिखना है house made of mud, dry leaves, straw and bamboo is a kaccha house. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a pakka house. कौन सा वाला क्वेश्चन लिख रहे हैं हम? ये वाला, what is a pakka house. Pakka house कौन सा होता है? आपको पता है ना कि पक्का हाउस जो होता है वो made of bricks, steel and cement. Bricks मतलब ईंट, स्टील एंड सीमेंट, इनसे मिलकर बना होता, ब्रिक्स, सीमेंट एंड स्टील। अब इसका आंसर मैं आपको बताती हूँ, ये रहा, ठीक है। The house are made of bricks, steel and cement, they are called pakka house. यहाँ से यहाँ तक लगाना है, टिक लगाइए बुक में आंसर के लिए। The house, the houses are made of bricks, steel and cement, they are called pakka house, है ना। ये पक्का हाउस का आंसर है और वो वाला कच्चा हाउस का आंसर था, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये जो प्रिया वाला है ना, ये मैं आपको लिखवाऊंगी, है ना। ये प्रिया वाला तो मैं लिखवा दूंगी, नीचे वाला देखिए, why do we need house, why do we need house, ये वाला लिख रहे हैं ना, why do we need house, हमें घर की जरूरत क्यों होती है? अब आपको पता है ना कि घर जो होते हैं वो में फील करवाते हैं कैसा सेफ और कंफर्टेबल, है ना, कि हम घर में सेफ अपने आप को सुरक्षित और आराम आरामदायक महसूस करते हैं। घर होते हैं हमको प्रोटेक्ट करते हैं हीट से, कोल्ड से, रेन से, है ना, और वाइल्ड एनिमल से और थीव्स मतलब चोरों से भी तो प्रोटेक्ट करते हैं। तो इसका आंसर ये रहा, यहाँ से मैंने बुक में टिक करवा रही हूँ, ठीक है। हाउसेज मेड और सॉरी थोड़ा छोटा करती हूँ ताकि आप देख सकें, है ना।
Houses made them feel safe and comfortable. घर किसके लिए होते हैं? हमें सेफ और कंफर्टेबल महसूस कराने के लिए। They protect them from heat, cold and rain. हमें सर्दी से, गर्मी से, बारिश से बचाते हैं। Houses also protected human from wild animals and thieves. जो घर होते हैं वो चोर से बचाते हैं और जंगली जानवरों से बचाते हैं। तो बेटा जो घर होते हैं वो हमें सेफ और कंफर्टेबल फील कराते हैं, हमें गर्मी से, बारिश से और सर्दी से बचाते हैं। वाइल्ड एनिमल यानी कि जंगली जानवर, जंगली जानवर जो जंगल में रहते हैं उनसे बचाते हैं और चोरों से बचाते हैं। ये इसका आंसर यहाँ से तो यहाँ तक टिक करना अपनी बुक में और यहाँ तक कंप्लीट कर लेना है ना।